आज की वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे कैसे आप अपने बनाए हुए वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। ये वेबसाइट आपके पर्सनल यूज़ का हो सकता है, आपके क्लाइंट का हो सकता है, आपके बिजनेस का हो सकता है। बहुत ही ईजी वे में मैं आपको इसको ऑनलाइन लाना सिखा दूंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब ये मेरी एक वेबसाइट है, इसके डिज़ाइन को इग्नोर करें। आपने जिस तरीके से आपके वेबसाइट का डिज़ाइन किया होगा वो ऑलरेडी आपके पास प्रेजेंट होगा। ये इस वेबसाइट की सारी की सारी फाइलें हैं, हमें इसको ऑनलाइन लेकर के आना है। अपने वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें एक सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट है जिसका नाम है विनरार। आप इनकी वेबसाइट पर जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट इसको डाउनलोड करेंगे और इसे इंस्टॉल करेंगे। ये इसका आइकन है। मेक श्योर आप विनरार को प्रॉपरली इंस्टॉल करें। इसके बाद आपकी वेबसाइट की जितनी भी फाइलें हैं उन सभी को कंट्रोल ए से सेलेक्ट करें। राइट क्लिक करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐड टू आर्काइव। ये ऐड टू आर्काइव का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपने विनरार को इंस्टॉल किया होगा। फाइल का नाम आप जो मर्जी रख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेक श्योर यहाँ पे जिप के ऊपर क्लिक करें, ओके के ऊपर क्लिक करें। अब ये जो आप चेक कर पा रहे हो ये आपकी वेबसाइट का बैकअप फाइल है, एक जिप फाइल है और इसके अंदर आपकी वेबसाइट की सारी की सारी जो फाइलें हैं ना वो स्टोर हो चुकी है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब हमें इसको ऑनलाइन सर्वर के ऊपर अपलोड करना है। अब किसी भी तरीके की वेबसाइट को ऑनलाइन अपलोड करने के लिए या ऑनलाइन ले करके आने के लिए कम से कम दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है डोमेन नेम, दूसरा होता है होस्टिंग। डोमेन नेम होता है नाम, पहचान, आइडेंटिटी, जैसे Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com. हमारे केस में DomainRacer डॉट कॉम। ऐसे ही आपने भी कुछ ना कुछ नाम सोचा होगा, वो कहलाता है डोमेन नेम। होस्टिंग होता है स्टोरेज प्लेस, जहाँ पे आपकी वेबसाइट की फाइलों को आप स्टोर करके रखोगे। राइट now वो हमारे कंप्यूटर में है, लेकिन ऑनलाइन भी एक ऐसे स्पेस की ज़रूरत पड़ती है, ये कहलाता है होस्टिंग। तो अगर आप DomainRacer डॉट कॉम पे आएंगे तो यहाँ से आप उन दोनों ही सर्विसेज को सेलेक्ट कर सकते हो। हमें डोमेन एंड होस्टिंग दोनों की रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ से वेब होस्टिंग के पेज पे जाएंगे। DomainRacer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty times server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं, एक जी बी एस एस डी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एस ई ओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है।
और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है, जिसकी हेल्प से आप अपनी वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप DomainRacer डॉट कॉम पर आकर के अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से किसी भी प्लान को सेलेक्ट कर सकते हो। मैं करंटली यहाँ पे सिल्वर की तरफ जा रहा हूँ। इसके अंदर मैं तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकता हूँ। ड्यूरेशन को सेलेक्ट करके व्यू मोर पे क्लिक करें। यहाँ से अपना डोमेन नेम सेलेक्ट करें, डॉट कॉम, डॉट इन जिसकी रिक्वायरमेंट है वो सेलेक्ट करें। एक बार ये अवेलेबल हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करें, डिटेल्स को वेरीफाई करें, अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें। तो ये आपका डोमेन नेम है और ये आपका होस्टिंग प्लान है। कुछ मिस्टेक लगता है तो यहाँ से एडिट करें। सारा कुछ वेरीफाई होने के बाद चेकआउट के ऊपर क्लिक करें। तो ये हमारा चेकआउट पेज है। जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, अपना अकाउंट क्रिएट करते हो, उसी तरीके से आपको यहाँ भी अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अपने basic sign up details provide करने हैं, एक ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करना है, एक पासवर्ड प्रोवाइड करना है और सिंपली अपने ऑर्डर को कंप्लीट करें। एक बार आप इस प्रोसेस को पूरा कर लेते हो तो आप आ जाओगे मेन पेज पे। यहाँ से आपको जाना है लॉगिन बटन के ऊपर और ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने प्रोवाइड किया था वो फिल करके सिंपली लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करें। तो ये आपका डैशबोर्ड है। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सिंपली सर्विसेज के ऊपर क्लिक करें और जिस भी डोमेन के ऊपर आपको अपनी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना है उसके एक्टिव बटन पे क्लिक करें। राइट हैंड साइड पे नीचे एक ऑप्शन मिलता है log in to C panel, simply इसके ऊपर क्लिक करें। तो ये आपका सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल है। हो सकता है ये मिनिमाइज्ड हो तो इसको मैक्सिमाइज करें। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो DomainRacer web hosting servers में आपको 100 प्लस ऑप्शंस मिलते हैं चीज़ों पे डील करने के लिए, जैसे कि ईमेल्स को हैंडल करने के लिए बहुत सारे टूल्स हैं, जेट बैकअप के बहुत सारे टूल्स हैं, फाइल्स को हैंडल करने के बहुत सारे टूल्स हैं। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में आपको बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। हमें जाना है फाइल्स, उसके बाद जाना है फाइल मैनेजर के ऊपर। पब्लिक अंडरस्कोर HTML को ओपन करें, ये ऑप्शन आपको यहाँ भी मिल जाता है और इस जगह पे हमें उस बैकअप फाइल को अपलोड करना है। पहले तो मैं पिछले कुछ टैब्स को यहाँ से कट कर देता हूँ। ऊपर एक ऑप्शन आपको मिलता है अपलोड, अपलोड के ऊपर क्लिक करें और इस जगह पे आपको उस बैकअप फाइल को अपलोड कर देना है। तो मैं यहाँ से इसको ड्रैग कर रहा हूँ, इस जगह पे ला करके ड्रॉप कर रहा हूँ। इसके ग्रीन होने का वेट करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ये प्रॉपरली यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब आप चाहें तो इस टैब को यहाँ से कट कर सकते हैं और यहाँ पे आकर के इसको रीलोड करेंगे। राइट क्लिक करेंगे अपने फाइल के ऊपर, एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करें, एक्सट्रैक्ट फाइल्स करें एंड क्लोज करें। वो जो बैकअप फाइल है अब उसकी ज़रूरत नहीं है तो इसे हम यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो अब हमारी वेबसाइट ऑनलाइन आ चुकी है। अब इसे पूरी दुनिया से कोई भी देख सकता है। आपको सिंपली न्यू टैब के अंदर अपने डोमेन नेम को ओपन कर लेना है।
तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, हमारी वेबसाइट यहाँ पे ऑनलाइन आ चुकी है। अब इसे पूरी दुनिया से कोई भी अपने मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर किसी भी डिवाइस के ऊपर रन करके देख सकता है। हो सकता है जब तक आप इस वीडियो को देखो शायद ये वेबसाइट आपको यहाँ पे ना दिखे, क्योंकि मुझे और भी रिकॉर्डिंग्स यहाँ पे करनी होती है तो मैं जनरली फाइल्स को डिलीट कर देता हूँ। लेकिन आप इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके इस वेबसाइट को या किसी भी वेबसाइट को बहुत ही ईजिली ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें।